नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल डिप्लोमा बल्ड में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि C और C++ में क्या difference है तो आज की इस वीडियो में यह question cover करेंगे ठीक है यह question जाता है आपके interview exam में आपके पास C है या C++ है तो यह हर जगा पूछ लिया जाता है यह कोई basic question है तो अगर आपको यह नहीं पता है तो फिर इसमें आपकी बहुत बड़ी बेजती होती है अगर आपको कोई सामझे पूछता है कि भाई C और C++ में एक difference बता दू बहुत सारे लोगों को मैंने देखा कि एक भी difference बता नहीं होता है आज की वीडियोस में आपको difference between C and C++ लेका है तो देखिया C क्या होता है C हमारा C support function programming ठीक है C support करती है हमारी function programming को C++ कहा है C++ हमारी support करती है oops concept को oops मतलब object oriented programming language ठीक है और C हमारी किसको support करती है function programming को C++ करती है oops concept को support ठीक है C जो है C is middle level language ठीक है और C++ is high level language मतलब C जो हमाई middle level language है और C++ में high level language होती है In C we can't use inheritance मतलब C में हम inheritance use नहीं कर सकते क्योंकि C को यहाँ ani oops concept to work नहीं करती है इसलिए हम इसमें inheritance को use नहीं कर सकते है C++ में हम inheritance को use करते हैं ठीक है C में जो C का extension होता है अगर आपने C में work किया है तो आपको पता हूँ है जो C का extension होता है वो .C होता है और C++ का extension होता है .CPP या फिर हाँ मतलब .CPP ठीक है C का होता है .C उसको होता है .CPP C में क्यों होता है कि C में C जो होता है तो सबसेट होता मैं C++ का और C++ जो होती है उस पर सेट होती है C की ठीक है तो यह थे डिफेरेंस में C और C++ में आगे मैं आपको और ऐसे ही डिफेरेंस लेके आता रहूंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ टाटा बाई बाई